नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी दो तरीके से बाजू की कटिंग और दो तरीके की बाजू, छोटी बाजू और बड़ी बाजू। तो देखिए, जैसे हमारे Blouse में से थोड़ा सा ही कपड़ा बचता है बाजू के लिए, तो उसको हम कैसे निकालें। तो देखिए, ये बॉर्डर है, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इसकी जो चौड़ाई है वो कम है, कपड़े की चौड़ाई कम है। इस तरीके से आप निकालेंगे तो यहाँ पे चौड़ाई कम है, तो हम क्या करेंगे, ये बॉर्डर को निकाल लेंगे। अब ये बॉर्डर को निकाल लेंगे और इसको कर लेंगे आधा, क्योंकि दोनों साइड लगाना है इस तरीके से। अब ये हमारा कपड़ा बचा हुआ है। देखिए, जैसे ये हमारी बाजू है, तो जैसा Blouse है उस बाजू है, तो इसका हम पहले नाप लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, इसकी जो लंबाई है वो चार इंच है, तो हम कपड़े को देख लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, हमारे जो कपड़े की लंबाई है वो बारह इंच है, तो काफ़ी है। तो हम क्या करेंगे, इसको ऐसे करेंगे डबल। डबल करने के बाद इसको ऐसे डबल करना है। तो यहाँ पे हम जो चौड़ाई लेंगे, यहाँ पे हम जो बाजू की चौड़ाई लेंगे वो लेंगे हम नौ इंच की। अब देखिए, अठारह इंच की तो हमारी ये चौड़ाई हो गई। यहाँ पे देखिए, हमारी जो चौड़ाई है वो अठारह इंच होनी चाहिए और लंबाई जैसे हमें चार इंच चाहिए तो एक इंच हम बढ़ा के लेंगे, तो यहाँ पे पाँच इंच ले लेंगे। और उसके बाद हम इसको ऐसे करके डबल कर लेंगे इस तरीके से। डबल करने के बाद अब हम कटिंग का निशान लगाएंगे। तो देखिए, यहाँ पे हम लेंगे जो खुली वाली साइड है, यहाँ पे लेंगे हम तीन इंच। तीन इंच हमने ये ले लिया। अब इसको देखिए इस तरीके से ले जाएंगे, इस तरीके से। अब देखिए, कुछ लोग बोल रहे हैं कि हमें बाजू की कटिंग नहीं आती, तो इसमें कुछ नहीं है, इस तरीके से आपको कटिंग करनी है। यहाँ पे हमने तीन इंच लिया है और इसको थोड़ा सा इस तरीके से कटिंग करेंगे। और जब भी मैं आपको आगे से भी कटिंग करके नहीं बताती हूँ, क्योंकि कुछ लोग नए हैं, तो अगर भी यहाँ से कटिंग कर लेंगे आधा इंच की, तो वो पीछे की साइड लगाएंगे तो टाइट हो जाएगा, आपको ध्यान नहीं रहा। तो आपने ये जो यहाँ पे कटिंग करते हैं आधा इंच की, तो वो मैं आपको आरोमल में ही बता देती हूँ। जैसे आरोमल में जो आगे का पल्लर होता है तो उसमें ही हम कटिंग कर लेते हैं आधा इंच की, तो यहाँ पर हमारे बिल्कुल भी झोल नहीं आती है। अब जैसे आगे का पल्लर है, तो मैंने हमेशा कटिंग में आपको बताया यहाँ पे आधा इंच की हमें कटिंग करनी है। तो अगर हम बाजू की कटिंग नहीं करेंगे तो यहाँ पे हमारे बिल्कुल भी झोल नहीं आएगी। तो ये देखिए, बाजू की कटिंग हो गई। अब यहाँ पे थोड़ा सा हम मोरी की कटिंग कर लेंगे, थोड़ा सा इस तरीके से।
अभी हमारी बाजू की कटिंग हो गई है। ये छोटी वाली बाजू है। अब मैं आपको बड़ी वाली बाजू बताऊंगी। बड़ी वाली बाजू जैसे आठ इंच की आजकल और नौ इंच की जो बाजू चल रही है, ये यहाँ पे अलग कपड़ा है, इसको हटा देंगे। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, जैसे अस्तर लगाना चाहें तो अस्तर की भी इतनी चौड़ाई में कटिंग कर लेंगे। अगर हम इसको सिंपल लगाना चाहें तो यहाँ पे हम पहले एक सिलाई लगाएंगे इस तरीके से, फिर बाजू लगाएंगे, उसके बाद बॉर्डर लगाएंगे। तो अभी मैं आपको बताऊंगी लंबी वाली बाजू। तो देखिए ये जो हमारा कपड़ा है तो इसमें जो कपड़े की चौड़ाई है वो काफ़ी है, तो इसकी भी हमें चौड़ाई लेनी है, वो अठारह इंच लेनी है। तो यहाँ पे देखिए हम ये डबल है तो इसको एक बार और डबल करेंगे क्योंकि दोनों बाजू चाहिए। तो यहाँ से हम इसको ऐसे डबल कर लेंगे। यहाँ पे जो छोटा बड़ा वो देख लेंगे। तो अभी हम इसकी जो बाजू की लंबाई रखेंगे वो आठ इंच की रखेंगे। तो यहाँ पे देखिए आठ इंच पे ये हमने निशान लगा लिया। अब हमें एक इंच चाहिए सिलाई के लिए, इसको ऐसे। अब इसकी जो हम लंबाई तो हमने आठ इंच ले ली, यहाँ से चौड़ाई लेंगे वो नौ इंच की लेंगे इस तरीके से। अब हम कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमें लेना है तीन इंच, इस तरीके से तीन इंच ले लिया। अब इसको देखिए हम ऊपर की साइड ऐसे लेके जाएंगे इस तरीके से, इस तरीके से लेके जाना है हमें ऊपर की साइड। अब देखिए इंची टेप को हम इस तरीके से रखेंगे तो यहाँ पे आठ इंच आ रहा है। आठ इंच तक आपको इस तरीके से तिरछा काटना है। अब इसको काटने के बाद अब क्या करेंगे, हम थोड़ा सा यहाँ पे गोलाई में कटिंग कर लेंगे, बस सिंपल है। अब हमें क्या करना है, जैसे यहाँ पे हमारी मोरी है तो यहाँ पे भी हम आधा आधा इंच कटिंग कर लेंगे। अब ये हमारी बाजू की कटिंग हो गई इस तरीके से। और बाजू को कैसे जोड़ना है तो मैंने काफ़ी वीडियो डाली है, तो आप प्लीज़ हमारे चैनल में देख लें बाजू को कैसे जोड़ना है आसान और सरल तरीके से। अगर आप पे बाजू जोड़ना नहीं आता है तो आप प्लीज़ हमारे चैनल पे देख लें। वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Tailoring in Hindi चैनल, तो आप उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद ऊपर आएगा वीडियो लिख के, फिर आप उस पर क्लिक कीजिए तो हमारा पूरा चैनल आ जाएगा। तो आशा करती हूँ आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमें नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।